Hello and welcome all, मैं हुमान आप सभी का स्वागत करता हूं INBCN news channel में, जहां आज एक ऐसा एपिसोड रिलीज हुआ है क्राइम फाइल्स का थर्ड एपिसोड, और बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही तोड़, बहुत ही ज़बरदस्त प्रतिसाद मिला है लोगों का। और उसे डायरेक्ट करने वाले सत्यम मिश्रा आज मेरे साथ मौजूद है। बहुत बहुत अच्छा महसूस हो रहा है सर, क्योंकि मैंने आपके साथ काम भी किया है और आज जिस तरह आपने क्राइम फाइल्स को डायरेक्ट किया है, उसकी स्क्रिप्टिंग की है, मैं कहता हूँ कि सब आपने ही किया है, कैरेक्टर के अंदर का एक्टर आपने निकाला है। तो ये बताइए कि क्राइम फाइल्स एक ऐसा शो है जो सत्य घटना पर आधारित है, जिसे हमें नाट्य रूपांतर करके लोगों तक पहुंचाना पड़ता है, कितना डिफिकल्ट है ये?
तो uh, सबसे पहले तो मान, I would thank you कि आपने मुझे uh, ये इंटरव्यू के लिए यहाँ बुलाया। और uh, जहाँ तक इस एपिसोड की बात है तो सबसे जो डिफ़िकल्ट चीज़ आती है वो आता है कि uh, जो भी हमने केसेस लिए तो घटनाओं की गंभीरता को थोड़ा डाइल्यूट करना, जो गोरी डिटेल्स है उसको पैलेटेबल बनाना ऑडियंस तक, ये सबसे बड़ा चैलेंजेस होता है। क्योंकि you know एक बात होती है कि truth is always stranger than fiction.
Exactly.
तो जब भी हम रिसर्च करते हैं किसी भी क्राइम को लेकर तो काफ़ी सारी ऐसी डिटेल्स आती है जो कि काफ़ी भयावह, काफ़ी शॉकिंग होती है। तो उसको डाइल्यूट करके स्क्रिप्ट में ऐसे फॉर्म में लाना कि एक सभी लोग उसे देख पाए और कोई ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो, तो that is I think the main challenge while while writing and directing such series.
पहला एपिसोड था जहां एक पूरे परिवार ने सुसाइड कर लिया था, जिसकी सच्चाई आपने लोगों तक पहुंचाई कि क्या हुआ था उस कहानी में।
जी
दूसरा एपिसोड था क्रिप्टो करेंसी के ऊपर, बिटकॉइंस के ऊपर, और ये थर्ड एपिसोड है जो सेक्सुअल के ऊपर है, सेक्स के ऊपर है, जिसके बारे में लोग ज़्यादातर बात नहीं करते हैं, उसे आपने एक पोर्ट्रे किया है, क्योंकि वो इस तरह का हादसा था जो बहुत ही लोगों के लिए बड़ी आपत्तिजनक वाला हादसा था, जो लोग एक्सेप्ट नहीं करते, हमारी सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती है।
हम्म हम्म जी।
उसे आपने किस तरह पोर्ट्रे किया और कितना टफ था आपके लिए?
Uh, तो बेसिकली हमारा एक ऑब्जेक्टिव इस सीरीज़ के पीछे यही था कि uh, जैसे हम जब भी क्राइम पढ़ते हैं तो हम पेपर में कोई न्यूज़ पढ़ते हैं and we we get shocked कि यार यार ये कैसे हो गया, लेकिन कहीं ना कहीं uh, इसकी जो रियलिटीज़ है ये हमारी सोसाइटीज़ में ही फैली हुई होती है और ऐसे काफ़ी सारे इश्यूज़ है जो कि हम एड्रेस नहीं करते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे आसपास ही कोई ना कोई क्राइम एक रूप लेने वाला होता है और हमारा ऑब्जेक्टिव ही था कि उस चीज़ को हम एड्रेस करें। और सेकेंड थिंग, जहाँ तक इस एपिसोड की बात आती है तो जब ये इंसिडेंस हुआ था, मुझे याद है लास्ट इस साल जनवरी में, तो काफ़ी सारे लोग शॉक्ड हो गए थे। इनफैक्ट न्यूज़ मीडिया ने भी इसको, प्रिंट ने इसको कवर किया था लगभग तीन से चार दिन। तो हर बार you know people were making, people are talking different things, you know काफ़ी रूमर मॉन्गरिंग हो रही थी और चीज़ें हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद एक्चुअल इशू जो है सोसाइटी में अबाउट सेक्सुअल कन्वर्सेशन या पॉर्न एडिक्शन, वो उसकी डेवलपमेंट कैसी होती है लोगों में, वो एड्रेस नहीं किया गया। तो हमारा वही ऑब्जेक्टिव था। उसके बाद तो जो यूजुअल प्रोसेस थी हमारी रिसर्च और चीज़ें, तो उस चीज़ों ने फिर हमारे क्रू ने सबने मिलने हेल्प किया कि हम इसको काफ़ी स्मूथली हम बना पाए।
हमने जितने भी एपिसोड अभी तक देखे हैं क्राइम फाइल्स के, तीन एपिसोड जो आ चुके हैं, उसमें देखा है कि कोई बड़ा क्रिमिनल सामने नहीं आया।
जी।
ये जो भी क्राइम हुए हैं घर के अंदर ही हुए, मतलब परिवार वालों के बीच, और जो बिटकॉइन वाला था वो भी एक नॉर्मल इंसान ही था।
हम्म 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 हम्म
और हमने जो भी थर्ड देखे है वो भी बहुत अलग ही सीन था, जिसे एक क्राइम का नाम भी दिया गया है। मैं जानना चाहता हूँ कि क्रिमिनल्स इतना उठ के नहीं आ रहे आजकल क्राइम में, ये सबके लिए शौक की बात नहीं, मतलब आप क्या सोचते हो इसको लेकर?
हाँ, आपने बिल्कुल सही बात की और वही चीज़ है जो कि हमने स्टोरीज़ का सिलेक्शन भी ऐसा किया कि वो हमने रेगुलर क्रिमिनल्स नहीं बताए, वो हमने ऐसे कुछ लोग उठाए जो कि जिनके पीछे ऐसी कुछ सिचुएशंस आई या ऐसी मेंटल स्टेट में वो लोग फंसे कि वो उन्होंने वो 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 क्राइम उनसे हो गया। तो इसमें दो तीन चीज़ें हैं कि सोसाइटी में जो फैला हुआ थोड़ा सा डिप्रेशन है, ठीक है, कुछ विषयों में जो हम बात नहीं करते खुल के। सेकेंड थिंग, कुछ चीज़ों जैसे कि क्रिप्टो के बारे में, आ, कुछ चीज़ों जिसके बारे में हमारे पास प्रॉपर नॉलेज नहीं होता या हम प्रॉपर रिसर्च नहीं करते और एक्साइटेड में आप इन्वेस्टमेंट कर लेते हो। तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें हैं समाज में। आ, तो लोग अपना टाइम जो है, you know, people want to think less, और कहीं ना कहीं ऐसे इश्यूज जो अनएड्रेस्ड आ जा हो जाते हैं उसी चीज़ों को हमने एड्रेस किया, जिसमें मेंटल हेल्थ है, फाइनेंशियल स्कैम्स की हो रहे हैं, सेक्सुअल एजुकेशन है। तो यही बेसिकली चीज़ है इसके पीछे।
हमने देखा है कि जो थर्ड एपिसोड था, जो आ, मैं ये जानना चाहता हूँ क्योंकि पब्लिक भी मेरे ख्याल से जानना चाहती है, जितनी ऑडियंस अभी देख रही है, कि जब भी आपने इस शो को, इस इस क्राइम को नाट्य रूपांतर के तौर पर दिखाया गया, तो इसकी रिसर्च आपने कैसे की?
जी। हम्म।
क्योंकि आ, शायद बहुत सारे रूमर्स निकले थे थर्ड एपिसोड जो हमने आ, किया है, जिसका पॉर्न एडिक्शन हम कह रहे हैं, ऐसे बहुत सारे रूमर्स होते हैं, उसके बेस पर एक अपनी लोग अपने दिमाग में एक इमेज क्रिएट कर लेते हैं, लेकिन हमें तो सच दिखाना था, तो आपने कैसे इसकी रिसर्च की?
तो जैसे यूजुअल प्रोसेस ऑफ रिसर्च होता है कि आप दो लेवल पर रिसर्च करते हैं, एक ऑनलाइन रिसर्च और एक ऑफलाइन रिसर्च। तो मैंने दोनों की स्टार्टिंग मैंने ऑनलाइन रिसर्च की, तो मैंने जितने भी जो भी प्रिंट मीडिया में छपा था वो सब कुछ पढ़ा। सेकेंड थिंग, क्योंकि uh, मुझे कुछ रिपोर्टर्स का मुझे साथ मिला जो कि इस केस में uh, जिन्होंने इस स्टोरी को कवर किया था। और उसके बाद I also interacted with few policeman who were you know take who took the charge of this case, जिन्होंने प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन की, जो घटनास्थल पर गए थे। तो uh, उन्हीं सब लोगों की जो डिटेल्स थी और उनके जो उनके उनके जो पॉइंट ऑफ व्यूज थे, मैं ये नहीं कहता कि we have given you know we have we haven't given any kind of judgement about this, ये इस बात को मैं क्लैरिफाई करना चाहूँगा। It is just it's an open ended thing.
तो उस बेसिस पे इन लोगों के जो प्रैक्टिकल जो उन्होंने वहाँ घटनास्थल पे देखा था और फिर मैंने पढ़ा, फिर मैं कुछ और भी लोगों से मिला, तो ये सबसे मिल के uh, मेरी रिसर्च I think एक ऐसा पॉइंट आ गया वेयर I felt कि now it is done. मेरे पास काफ़ी सारी डिटेल्स थी और उसको फिर मैंने थोड़ा सा मतलब इसकी डिटेल्स अगर तो कुछ गोरी डिटेल्स थी इसमें, उसको मैंने थोड़ा पैलेटेबल करके I have developed into a script.
कितना टफ हुआ इस बार, क्योंकि ये जो थर्ड एपिसोड है ये फिजिकल रिलेशन के ऊपर है, सेक्सुअल इंटीमेसी है इसके अंदर बहुत सारी, तो आपके अंदर कितने सारे थॉट्स थे, कितने सारे विचार थे? क्योंकि nagpur में जितने आर्टिस्ट हैं आपने उनको लिया, पहले उनका ऑडिशंस किया, कास्टिंग किया है, उसके बाद उनको एक टीवी पे उतारा है, लेकिन वो कितना टफ था उस सिचुएशन को वहाँ पर दोहराना, उसको एक कैमरे में उतारना और आर्टिस्ट लोगों को कैसे कंफर्टेबल कराना उस चीज़ के लिए।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये एक बोल्ड स्टेप था, तो मुझे भी I was also ambiguous कि मुझे यहाँ ऐसे एक्टर्स मिलेंगे क्या। uh, तो मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल कि वो मेरे दिमाग में तो पहले से क्लैरिटी थी कि मेरा पहले से ऑब्जेक्टिव क्लियर था कि हम लोग हम what are what is the you know objective of this episode कि तो ये चीज़ थी कि we are talking about porn addiction और uh, मैं काफ़ी ऑब्जेक्टिव अप्रोच रखता हूँ और I think जितने आर्टिस्ट हमने क्रू फाइनल किया तो we were also very clear. तो घटना मतलब मैं uh, काफ़ी कुछ आर्टिस्ट को वो भी करना चाहूँगा एडमायर, जैसे रोशनी है, गौरव था, तो हमारा एक प्रॉपर डिस्कशन हुआ था उसके पहले कि मैंने पूरा उसका पॉइंट ऑफ व्यू बताया था, उसके बाद स्टोरी बताई थी, सीन्स वो बताए थे, तो वो लोगों ने भी काफ़ी अच्छे से कोऑपरेट किया इसमें। और I would say कि मतलब वो काफ़ी प्रोफेशनल थे सेट पे। तो when I was shooting the scene I I didn't felt any difficulty, क्योंकि हमारा जो रिसर्च वर्क था और कम्युनिकेशन बहुत क्लियर हो गया था आर्टिस्ट से। और मतलब रोशनी, मैं वो उसको मतलब प्रेस करना चाहूँगा ताकि उसने ये हमारी स्क्रिप्ट कबूल, मतलब उसने मतलब she believed in the script and मतलब काफ़ी ऐसे लोग हैं जो शायद ऑफेंड हो गए या उन्हें लगा कि हम कुछ अलग बता रहे हैं, लेकिन वैसा कुछ नहीं था। और जब एक आर्टिस्ट इस चीज़ पे बिलीव करता है और स्क्रिप्ट को स्टैंड करता है उसके पीछे, तो ऑब्वियसली एक मोटिवेशन बढ़ता है और उस चीज़ ने मुझे हेल्प किया, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं गई ये सब शूट करते हुए।
सेक्स को लेकर आज भी लोग है ना बहुत हिचकिचाते हैं बोलने से पहले, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप सेक्स को किस तरह देखते हो, क्योंकि आजकल की जनरेशन, आजकल की यूथ, उनके पेरेंट्स बच्चों से सेक्स के ऊपर बात नहीं करते, वो टॉपिक उनके लिए बड़ा ही अजीब हो जाता है, बड़ा ही ऑकवर्ड सिचुएशन क्रिएट कर देता है पेरेंट्स और बच्चों के बीच।
जी।
तो उसे कैसे डील करना चाहिए बच्चों के साथ या पेरेंट्स के साथ, ताकि आज का यूथ, आज की जनरेशन सही रास्ते पर है और उन्हें समझे कि सेक्स क्या है।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें देखिए दोनों चीज़ें, एक तो पेरेंटल uh, एक इंटरवेंशन, एक एक एज पर उन्होंने एक इंफॉर्मेशन पास करनी चाहिए बच्चों पे, you know एक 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 सेंसिटिव वे में जैसे भी वो फाइंड आउट करे। और सेकेंड थिंग, स्कूलों में मतलब the point is एक हमारे पास एक प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड सेक्सुअल एजुकेशन नहीं है।
मतलब to for the most of the, आज भी अगर हम स्कूलों में देखूँ तो जो मतलब एटी परसेंट ऑफ स्कूल्स में सेक्सुअल एजुकेशन को राइट एज में प्रॉपर इंडक्ट नहीं किया जाता, उसका नॉलेज जो होता है वो काफ़ी अनऑर्गेनाइज्ड और ऐसे सोर्सेज से आता है। तो the point is कि एक लेवल के बाद जब लोगों का क्यूरोसिटी लेवल बढ़ता है, you know when the hormones change, तो they are open to all these sources. उसी में एक पॉर्न आता है और पॉर्न का जो आज इतना बड़ा मार्केट है वो कहीं ना कहीं इसलिए भी है क्योंकि सोसाइटी में जो डिस्कशन नहीं है, एक formal way of inducting sexual education नहीं है स्कूलों में या घरों में, या वो पेरेंट्स को भी you know एक वे नहीं पता है कि वो how do they talk about this at a proper age so that it doesn't remain a taboo, मतलब वो एक टैबू ना रहे बहुत दिनों तक। तो मेरा ये ही ऑब्जेक्टिव था और I think अभी तो ये ये स्थिति है और इसके इसके बाद मतलब जितना डिस्कशन होगा समाज में और एक एक फॉर्मल वे ऑफ इंडक्टिंग स्कूलों में आएगा या इंस्टीट्यूशंस में आएगा, उतना I think ये हेल्प होगा लोगों को इस विषय पर, मतलब you know addiction में न जाने के। और बाकी क्योंकि you know ऐसे पॉर्न एडिक्शन में काफ़ी लोग काफ़ी गलत you know काफ़ी समय बर्बाद होता है और काफ़ी दूसरे इसमें चले जाते हैं। तो उस चीज़ से I think अगर हमारे बारे समाज में डिस्कशन और फॉर्मल वे ऑफ इंडक्शन हो तो it would definitely help a generation.
Satyam Mishra, आप स्क्रिप्टिंग भी करते हो, क्योंकि हमने देखी कि पूरा शो आपके स्क्रिप्ट द्वारा गया हुआ है और आपने डायरेक्ट किया हुआ है, हर एक चीज़ आपके अंडर में हुई है और बहुत बेहतर दिखी है और आज भी उस हर एपिसोड को बड़ा ही सपोर्ट मिल रहा है, बड़ा ही सहयोग मिल रहा है nagpur शहर से नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान से। मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपका क्या मकसद है?
Uh, तो मेरा मकसद, तो देखिए मेरे दो मकसद थे। पहले तो क्राइम एज ए सब्जेक्ट मुझे uh, काफ़ी फैसिनेट करता है शुरू से। तो मेरी you know मेरे राइटर्स जिनको पढ़ता हूँ जैसे हेडली चेज वगैरह जब मैंने पढ़ना शुरू किया था तो I am intrigued by crime, also crime crime movies, और तो crime is an interesting subject for me खासकर। और मैं क्राइम फाइल्स पे आऊँगा तो ये इस सीरीज़ को बनाने का मेरा ऑब्जेक्टिव ये था कि you know इस शहर में let us start an you know regular show, जो एपिसोडिक सीरियल इस शहर के आर्टिस्ट को लेके और बॉम्बे मतलब जो अच्छे स्टैंडर्ड्स के थ्रू हम एक शो बनाएं, तो वो मेरा ऑब्जेक्टिव था। Second thing, crime specific stories का एक चीज़ और थी कि the selection of the story. तो हम हर बार एक स्टोरी में जब तक हमें कुछ अलग चीज़ नहीं दिखती थी हम उसको नहीं लेते थे ना, we don't want to be repetitive with the stories. तो कहीं ना कहीं ऐसे जब विषय हमारे पास आ जाता था तो it used to make us excited और फिर वही सब चीज़ ड्राइव करता था हमें बनाने के लिए। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव था basically to find out newer topics, to address new uh, topics in the society and also to work, you know, to create an industry, a local regular show here in Nagpur.
वो वो बहुत बेहतर तरीके से हो रहा है सर। मुझे लगता है कि जिस तरह हमने तीन एपिसोड में इतने सारे लोगों को कास्ट किया है, तो मुझे लगता है कि हमने एक बहुत अच्छी दुनिया बना ली, फैमिली बना ली और लगातार ये काम चलते रहेगा। और जाते जाते आप विदर्भ के और इंडिया के दर्शकों से क्या कहना चाहोगे?
तो जाते जाते मैं बस यही कहना चाहूँगा कि ये हमारी पहली कोशिश थी INBCN के साथ कि हम विदर्भ में, में एक इंडस्ट्री एक रेगुलर फॉर्मेट में क्रिएट करें ताकि या और हम यहाँ लोकली ही कंटेंट बनाएं। तो मैं यही अपेक्षा उनसे करूँगा कि हमारे इस शो को वो बेहतर से बेहतर प्रतिसाद दे, इस शो को देखे, इसे शेयर करे और लाइक करे इस शो को। और तीनों एपिसोड्स, ये तो हमारा तीसरा एपिसोड है, इसके पहले भी दो आए, तो आप जिन्होंने नहीं देखा वो तीनों एपिसोड्स हमारे देखे और इसे शेयर करें ताकि ये हमें मोटिवेट करेगा और इसी तरह का कंटेंट बनाने के लिए आगे।
तीनों एपिसोड रिलीज हो चुकी है INBCN news channel में और साथ ही INBCN के यूट्यूब चैनल पर। एक बार जरूर देखिए। जो थर्ड एपिसोड है जिसमें हम पॉर्न एडिक्शन के ऊपर बात कर रहे हैं, वो आप अपने बच्चों को भी दिखाइए, क्योंकि क्या क्या हो सकता है और कितने सारे डिसएडवांटेज है। और जितने भी पेरेंट्स हैं वो कोशिश कीजिए अपने बच्चों से एक उम्र के बाद बात करने के लिए और उन्हें सही तरीके से सही तरीके से सेक्स एजुकेशन दें। मेहमान यहाँ से तो विदा, मिलूंगा अगले एपिसोड में कुछ नए सवालों के साथ, कुछ नए जवाबों के साथ और कुछ नए चेहरों के साथ। टिल then मान से देखते रहिए INBCN news, सच दिखाए बिना छुपाए।